कारों के अगुआ हेनरी फोर्ड 1940 के दशक के शुरू में भाँग और दूसरे पौधों से मिलने वाली सामग्री से बनी गाड़ी के एक नमूने को परख रहे हैं। डेमो तो जो है सो है, मार्केटिंग भी कम नहीं। ये गाड़ी धातु से बनी अन्य गाड़ियों के मुकाबले हल्की और स्थिर थी, लेकिन इसका बड़े पैमाने पर उत्पादन नहीं हुआ। सस्ते कॉटन के निर्यात से पहले 19वीं सदी में यूरोप के कपड़ा उद्योग में भाँग एक अहम चीज़ थी। बाद में नशीलेपन की वजह से कई देशों में इस पर बैन लगा दिया गया। लेकिन हाल के वर्षों में इसके प्रति नज़रिया बदला है। कनाडा जैसे कुछ देशों ने राष्ट्रीय स्तर पर Marijuana को लीगलाइज कर दिया है। इंडस्ट्री वाली भाँग में नशीलापन कम होता है। इसमें सीबीडी यानी कैनाबिडियोल पदार्थ भी मिलता है, जो कई सारे उपचारों में फ़ायदेमंद माना जाता है। यूरोप के 12 देशों में इसके मेडिकल इस्तेमाल की इजाज़त है।
There is the issue that uh, you will end up with a needle in your arm if you start with cannabis, but that has never been proven.
ये बात अभी साबित नहीं हुई है कि आपको ड्रग्स की तरह कैनबिस की लत लग जाएगी। हम चाहते हैं मरीजों को अपनी परेशानियों से राहत मिले, जिनमें केमोथेरेपी या रेडिएशन से होने वाला दर्द, उबकाई, उल्टी भी शामिल है।
We want our patient to get symptom relief for the problems if that can be pain or nausea and vomiting due to chemotherapy or radiation.
भाँग इको फ्रेंडली बिल्डिंग मटेरियल भी है। ये इमारतों में तापमान और नमी को रेगुलेट कर सकता है, जिससे ऊर्जा की बचत होगी।
Das hier ist klassische Wanddämmung.
एक क्लासिक वॉल इंसुलेशन भांग पॉलीस्टाइरीन या मिनरल वूल का अच्छा विकल्प है।
Wo man Mineralwolle benutzen kann, kann man auch sehr gut Hanf benutzen.
भाँग नमी और कीड़ों को दूर रखती है। मिट्टी में मिलाने पर यह सदियों तक टिकी रहेगी। भाँग रिन्यूएबल कच्चा माल है, लेकिन इसे कड़ी शर्तों के तहत ही उगाया जा सकता है। यूरोपीय संघ में सिर्फ़ कुछ खास किस्म की भाँग की खेती ही की जा सकती है। औद्योगिक भाँग का पौधा तेज़ी से उगता है और उसके बहुत से इस्तेमाल हैं। भाँग की खेती में कॉटन के मुकाबले 50 फ़ीसदी कम पानी लगता है। भाँग को सिंथेटिक मटेरियल के साथ मिलाकर खाद भी बनाई जा रही है। बीएमडब्ल्यू जैसी कार निर्माता कंपनियाँ कार डोर पैनलों में भाँग का इस्तेमाल करती हैं। भाँग से बने स्मार्टफ़ोन कवर भी मिलते हैं। इन नई चीज़ों को बनाने में मेहनत ज़्यादा है, ये महँगी भी हैं, लेकिन भाँग है बहुत काम की चीज़। ये प्रोटीन और ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स जैसे फैटी एसिडों से भरपूर है। यही वजह है कि लाइफ स्टाइल इंडस्ट्री में सीबीडी का बोलबाला है। तेल, क्रीम और साबुन के अलावा लेमोनेड, केक और कॉफ़ी में भी ये मिलता है।